ओम शांति। संगम युग पर शिव बाबा हम बच्चों की तकदीर जगाने के लिए आते हैं और तकदीर जगाने के लिए हमको ऊंचे से ऊंची पढ़ाई पढ़ाते हैं। साथ ही साथ बाबा हमें सिखाते हैं कि अब समय है संपूर्ण बनने का, तो छोटी-छोटी बातों में हम अपना टाइम वेस्ट ना करें और देही अभिमानी बनने का अभ्यास करें। कुछ इसी तरह की बातें, कुछ इसी तरह का पाठ आज हमने आज के महावाक्यों में पढ़ा। तो आइए रिवाइज करते हैं आज 26 जुलाई 2021 के महावाक्यों को। घर की याद के बारे में बाबा ने क्या कहा? घर का वर्षा लेना है, वह है आत्माओं का घर। अपने घर को नहीं भूलो, यह है जीव आत्माओं का घर। बाप कहते हैं मुझे भी घर में याद करो, बाप को याद करो और घर को याद करो। हम आत्माएं पाठ बजाने आए हैं, अब वापस घर जाना है। सच्ची शांति किसे कहेंगे? यह है रियल शांति। हमारा स्वधर्म है शांति। हम आत्मा शांत स्वरूप हैं। हमारे में शांति की करंट है। हम अपने स्वधर्म में बैठ जाते हैं। आत्मा शरीर से डिटैच हो जाती है। कोई भी आते हैं तो कहते हैं यहाँ शांति की करंट है। शरीर छोड़ने के बारे में बाबा ने क्या कहा? अब हमको वापस घर जाना है। पिछाड़ी में शरीर खुशी से छोड़ना चाहिए। मनुष्य मरते हैं तो घर में सन्नाटा हो जाता है। सन्यासी ब्रह्म की याद में शरीर छोड़ते हैं तो वायुमंडल में एकदम सन्नाटा हो जाता है। याद की यात्रा में जो पक्के मस्त रहेंगे उनकी अवस्था बहुत मजबूत होगी और शिव बाबा की याद में शरीर छोड़ेंगे। बेहद का दिन और रात क्या है? हद का भी दिन और रात है। ब्राह्मणों की रात अब पूरी हुई है। आधा कल्प रात का पूरा होता है। भक्ति मार्ग को रात कहा जाता है। प्रभात होने का पहला पुर है, सवेरा हो रहा है। इस समय जबकि बाप आते हैं तो अंधियारा है। ब्राह्मणों का आधा कल्प दिन और आधा कल्प रात होती है। इस अंतिम समय के लिए बाबा हमें कौन सी सावधानियां देते हैं?
हद का वर्षा मुर्दाबाद होना है, धंधा धोरी आदि सब खलास हो जाने हैं। अब टाइम कम है, दुनिया से मोह हटा दो। याद नहीं करेंगे तो बहुत घाटा पड़ जाएगा। यह कब्रिस्तान है, इससे प्यार नहीं रखना है। धन की बहुत लालच नहीं करनी है, टू मच में नहीं जाना है। धंधा धोरी बच्चों आदि के चिंतन में मरेंगे तो मुफ्त अपनी बर्बादी कर देंगे। जब बीमारी आए उस समय क्या बात स्मृति में रखें? यह महारोगी शरीर है, कर्म भोग चुक्तू करना है, इस शरीर की संभाल भी करनी है। बीमारी आदि होती है, यह कर्म भोग है। धर्मराज के डंडे खाने से बीमारी अच्छी है, कर्म भोग चुक्तू करने से विकर्म विनाश हो जाएंगे। परिवर्तन की विधि क्या है और उससे सिद्धि क्या मिलती है? यदि आपका कोई अपकार करे तो आप एक सेकंड में अपकार को उपकार में परिवर्तन कर दो। कोई अपने संस्कार स्वभाव के रूप में परीक्षा बनकर सामने आए तो आप एक की स्मृति से ऐसी आत्मा के प्रति भी रहम दिल के श्रेष्ठ संस्कार स्वभाव धारण कर लो। कोई देहधारी दृष्टि से सामने आए तो उनकी दृष्टि को आत्मिक दृष्टि में परिवर्तित कर लो। परिवर्तन करने की युक्ति आ जाए तो विघ्न जीत बन जाएंगे। संपर्क में आने वाली आत्माएं आपका शुक्रिया मानेंगी। हम बच्चों को धारणा क्या करनी है? देह अभिमान को छोड़ते जाना है, टू मच धन की लालच में नहीं जाना है, इस पुरानी दुनिया को बुद्धि से भूलना है, शरीर से डिटैच होने का पुरुषार्थ करना है, कभी भी बाप से व पढ़ाई से रूठना नहीं है, बाप की याद के सिवाय दूसरा कोई चिंतन नहीं करना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। आज हम सारा ही दिन अटेंशन रखेंगे कि कर्म करते हुए इस शरीर से डिटैच होने का अभ्यास करना है और शिव बाबा को निरंतर याद करना है। कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें आप ज़रूर बताइए कि Aaj ki Murli से कौन सी बात आपको अच्छी लगी जो आप धारण करेंगे। ओम शांति।